सबसे पहले तो साथियों आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ और आप अपने घर में अच्छे से दीपावली मनाइए और दीपावली का त्यौहार है अभी और घर में दिया जलाइए, बढ़िया से दीपावली मनाइए, सजाइए घर को। और सभी को जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं आज तमाम साथी जो मुझसे जुड़े हुए हैं बहुत दिनों से और हमारी जो लड़ाई चल रही है उसमें बहुत दिनों से शामिल हैं, उन सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। अपने घर में बढ़िया से दीपावली मनाइए। उसके बाद हम लोग जो भी तैयारी होती है उसके बारे में बातचीत करेंगे। क्योंकि मैंने कहा था कुछ दिन पहले आप सभी को कि, कि हम लोग जो है आ, court से संबंधित सारे कागजात जो है एडवोकेट सर को सौंप दिया है और आगामी दिनों में हमारा जो केस जो है बहुत जल्दी इनिशिएट हो करके हमारा न्यायालय से संबंधित जो है चीज़ें वो स्टार्ट हो जाएंगी और बढ़िया स्मूथली चलेंगी। तो उसी से संबंधित कुछ छोटी मोटी बातें आप लोगों को बतानी थी, वो मैं आज सब आपको बताऊंगा। और जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं, मुझे आ, मेरा नाम Suraj Mandal हुआ और मैं विगत कई दिनों से CTET जो आ, राज्य में हमारा मुद्दा चल रहा है अभी, उसको लेकर के हम लोग सभी जो है एक साथ इसके लिए लड़ रहे हैं। और झारखंड में लगभग छः सालों से झारखंड टेट की परीक्षा आयोजित नहीं हुई है, और जिसके चलते लगभग राज्य में चार से पाँच लाख बच्चे और CTET उत्तीर्ण बच्चे लगभग पाँच हज़ार सात हज़ार लोग होंगे, वो इस नियुक्ति प्रक्रिया जो छब्बीस हज़ार शिक्षकों की आने वाली है उसमें बाधित हो रहे हैं वो सारे बच्चे। उन्हीं की एक लड़ाई हम सभी मिल करके लड़ रहे हैं और उसी को लेकर के ही हमारा केस है। ये बातें आप सभी को पता है, लेकिन बहुत सारे लोगों को पता नहीं होती है और वो कमेंट बॉक्स में लिखते हैं कि आखिर मुद्दा क्या है। इसलिए मैंने थोड़ा सा बैकग्राउंड में संक्षेप में आपको इसके बारे में जानकारी दी। अधिक जानकारी मैं आने वाले समय में आप लोगों को सबको बताऊंगा। आ, हम लोग कुछ दिन पहले, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग न्यायालय में जा करके जितने भी हमारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं, कागजात, वो एक एक हम लोगों ने तैयार करके सारे अरेंज्ड वे में हम लोगों ने एडवोकेट सर को सौंप दिया है। और अभी आगामी दिनों में हमारा केस जो है धीरे धीरे अब जो है स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। और एक लंबी प्रक्रिया जो अभी चल रही थी हमारे समक्ष, जिसमें हम लोग तमाम जनप्रतिनिधि, शिक्षा मंत्री से लेकर के मुख्यमंत्री सर को हम लोग दो तीन बार मिल चुके हैं ऑलरेडी, लेकिन बहुत ज़्यादा हम लोगों को ठोस जो है कोई कार्रवाई धरातल पर देखने को नहीं मिली। अंत में हम लोगों ने सोचा कि चौतरफा तैयारी करनी बहुत आवश्यक है, क्योंकि कल को सरकार बहुत हड़बड़ी में ऐसा भी कर सकती है कि विज्ञापन निकाल करके आ, हमारा जो नियुक्ति प्रक्रिया है उसको आगे बढ़ा देगी और हम लोगों को जो है जितने भी सारे लोग हैं वो हम लोग इससे बाहर ही रहेंगे फिर। क्योंकि इस चीज़ को हम लोगों को भी समझ थी और इसी को सब सभी लोगों के मध्य जितने भी लोग हमारे Telegram WhatsApp Group में जुड़े हुए हैं, Suraj Mandal Official चैनल में जुड़े हुए हैं, उन सभी लोगों के साथ विचार विमर्श करके और लगातार हमारी जो मीटिंग है वो होती रही ऑनलाइन गूगल मीट के माध्यम से, और जिसमें सभी लोगों ने एक राय मशवरा किया और सभी लोगों ने सहयोग राशि भी जमा करके सभी ने कहा कि नहीं, हमें अभी जो है लगभग जो है केस के लिए बढ़ जाना चाहिए और न्यायालय में हम लोग जा करके आगे बढ़ते हैं, ताकि आगामी दिनों में अगर कोई ऐसा भविष्य में सरकार कुछ पहल करेगी तो हमारा इसके लिए कुछ ना कुछ ऑप्शन होना चाहिए।
चूँकि मैं आज आप सभी के सामने थोड़ा सा संक्षेप में न्यायालय से संबंधित पहलुओं पर विचार करना चाह रहा था और आप सभी को अवगत भी कराना चाहूँगा। हालांकि कुछ अगर प्रश्न आप लोगों के छूट जाएंगे तो आप कमेंट बॉक्स में इसके बारे में आप लिखिएगा। मैं डिटेल में आगामी दिनों में जो भी मेरे पास समय होगा एक एक प्रश्नों का जवाब आपका देखने के बाद मैं एक और एक वीडियो बनाऊंगा और सारे डिटेल्स आपको जितने भी इससे संबंधित चीज़ें हैं उसके बारे में जानकारी दूंगा। अभी जो हम लोग अभी न्यायालय में गए हुए हैं, आपने भी देखा होगा कि कुछ दिन पहले मैंने वीडियो डाला था, उसमें हम लोगों ने अभी जो केस किया हुआ है, चूँकि सरकार ने 2022 में नियुक्ति नियमावली जो है शिक्षकों की उसको निकाल दी है और नियुक्ति नियमावली में साफ साफ मेंशन है कि झारखंड मतलब JTET उत्तीर्ण छात्र ही उसमें शामिल हो पाएंगे। तो इसी को हम लोग एक आ, आप देख सकते हैं कि उसी में ही आ, सरकार ने एक प्रक्रिया डाल दी है कि JTET ही उत्तीर्ण हो पाएंगे, मतलब CTET के लिए उसमें कोई प्रोविजन ऑलरेडी है नहीं। और सरकार कोई भी ऐसा आ, आ, इतना बार हम लोग उनसे मिल चुके हैं, उसके बावजूद हमें कोई ऐसा जो है ठोस आ, लगा नहीं कि सरकार JTET परीक्षा पहले आयोजित करवा रही है उसके बाद सीट नियुक्ति प्रक्रिया आगे बढ़ा रही है। सरकार ने ये बार बार कहा कि हम लोग फर्स्ट फेज में जो है 2013 और 2016 में जो बच्चे पहले से हैं उनको ही शामिल करेंगे, उसके बाद ही जो आप, आप आगे जो भी बच्चे अभी 2016 के बाद हुए हैं उनके बारे में विचार किया जाएगा। चूंकि ये जो प्रक्रिया होने जा रही है इससे जो भी छात्र है उनकी अवसर की समानता का हनन हो रहा है। आप 2016 में लास्ट परीक्षा लिए थे और राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद का नियम जो है ये कह रहा है कि आपको साफ साफ जो है कि frequency of conduct of TET, ये नियमावली साफ साफ एनसीटी की गाइडलाइंस में आप अगर पढ़ेंगे वहाँ पर frequency of conduct of TET के बारे में साफ साफ लिखा हुआ है कि सरकार को जो है हर साल कम से कम एक जो है स्टेट का गवर्नमेंट द्वारा टेट की परीक्षा आयोजित करवानी चाहिए और अगर सरकार ऐसा नहीं करती है तो उनको कंसिडर करना चाहिए TET conducted by the central government. तो ये साफ साफ कंसिडर करने के लिए बोला भी गया है, लेकिन सरकार ना तो टेट की परीक्षा पिछले छः वर्षों से करा करवा पाई है और ना ही यहाँ पर CTET को लागू की है। इससे साफ साफ वो नियमों की धज्जियां उड़ा रहे हैं और ये बहुत क्लियर कट जो है हमारे अवसर की समानता और समानता का अधिकार जो है राइट टू हमारे जो अवसर इक्वालिटी और राइट टू हमारा जो है अपॉर्चुनिटी जो है इसका इसका हमारा साफ साफ हनन हो रहा है। तो इससे हमारा जो सरकार ने ला, लास्ट छः वर्षों से लगभग जो नियम जो है यहाँ पर स्टेट के बारे में कोई साफ साफ बनाई नहीं है, जिसके कारण हमारा जो है loss of employment and opportunity ये साफ साफ इसको देखने को मिलता है। 2022 में आप परीक्षा ले रहे हैं और 2016 के बाद से लेकर के आपने कोई आ, अभी जेट की JTET की परीक्षा ली नहीं है, इसलिए आपको कुछ ना कुछ इसके बारे में करना चाहिए था, उसके बाद ही नियुक्ति प्रक्रिया को आगे बढ़ाते। तो हम लोग अभी नियमावली को आधार बनाते हुए हम लोग जो है आ, केस कर रहे हैं। नियमावली पर भी हम लोग का दो तीन आधार बनते हैं, उसके आधार पर हम लोग केस करने जा रहे हैं। और इसके बाद अगर मान लीजिए कि नियमावली के बाद अगर विज्ञापन आ जाता है तो हम लोग विज्ञापन पर भी स्टे के लिए जाएंगे, ताकि विज्ञापन जब आ जाए तो पहले हमारी सुनवाई कंप्लीट हो जाए और जो केस चल रहा है वो हो जाए, उसके बाद ही हमें जो है आगे बढ़ाया जाए नियुक्ति प्रक्रिया, ये हमारे पास आधार होगा। कुछ लोगों का ये भी प्रश्न था कि सर क्या ऐसा कोई आधार बनता है कि मतलब विज्ञापन आने के बाद केस करें या नियमावली पहले केस करें? तो देखिए साफ साफ है, जब आप विज्ञापन आ जाएगा तब court के पास जाएंगे तो court आपसे ये भी प्रश्न कर सकता है, जैसा मैंने एक्सपर्ट लोगों से बातचीत करने के क्रम में मुझे पता चला है कि वो ये भी प्रश्न कर सकते हैं कि आप लोग इतने दिनों से कहाँ थे, ये छः सालों से अगर टेट की परीक्षा नहीं हुई है तो आप छः सालों से क्या कर रहे थे? तो ये प्रश्न जब उठेगा तो हमारे पास सवाल का जवाब नहीं होगा। तो इसीलिए हम लोगों ने विचार विमर्श करने के बाद ये समझा कि नहीं, विज्ञापन से पहले हमें नियमावली पर केस करना चाहिए, क्योंकि नियमावली में साफ साफ मेंशन है कि उसमें वही लोग शामिल हो पाएंगे जिन्होंने टेट उत्तीर्ण है। तो इसीलिए हमें आ, कोई भी ऐसी गुंजाइश छोड़नी नहीं है, हमें चारों तरफ से तैयारी करनी चाहिए। और हम लोग नियमावली पर जा रहे हैं, जब विज्ञापन आ जाएगा तो हम लोग आइए बोलते हैं उसको इंटरलोकेटरी एप्लीकेशन, उसको हम लोग दायर करेंगे और विज्ञापन पर फिर स्टे के लिए जाएंगे, उसके माध्यम से हम लोग केस को फिर आगे बढ़ाएंगे। अभी साथियों हम लोग जितने भी पहलुएं हैं वो court से संबंधित बहुत सारी जानकारी है, सार्वजनिक तौर से जितनी हो सकती है मैंने आपको दी, और आगे भी जो भी जानकारी हो पाएगी आप जुड़े रहें। Suraj Mandal Official चैनल है हमारा, जिसके माध्यम से मैं सारी बातें आप आप सबों के माध्यम से जुड़ करके रखता हूं। और इस चैनल को लगभग जब वन थाउजेंड सब्सक्राइबर आप सभी ने बहुत प्यार दिया है, और वन थाउजेंड सब्सक्राइबर जब हो जाएंगे तो लाइव आकर के आ, मैं वीडियो बना करके कुछ लोगों को डिबेट्स में भी शामिल करूंगा, जो बहुत सारे एक्सपर्ट्स लोग हैं, उनके माध्यम से आप लोगों को जो भी अन्याय हो रहा है, जो आ, बहुत हमारा जो अभी शामिल नहीं किया गया है, ये बिल्कुल क्लियर कट हमारे साथ बहुत आ, जो है मतलब आ, हमारे अधिकारों का हनन हो रहा है। तो इस सभी लोगों का आप सभी जितने भी जुड़े हुए हैं संगठित हो करके आप सभी एकत्रित होइए, और हम लोग आगामी दिनों में एक महा आंदोलन भी करेंगे, जिसके माध्यम से हम लोग सरकार को अवगत कराएंगे कि हम लोग इतने सारे बच्चे जो हैं इससे प्रभावित हो रहे हैं, और महा आंदोलन की तैयारी भी हमारे जोर शोर से चल रही है। आप लोग दीपावली मना रहे हैं, दीपावली जो अच्छे से मनाइए, उसके बाद आप सभी को मैं सूचित करूँगा, सारी जानकारी आपको दिया जाएगा। और जितने भी सारे लोग दर्शक जो भी मुझे देख रहे हैं उनसे मैं यही कहना चाहूँगा कि Suraj Mandal Official चैनल को आप लोग सपोर्ट कीजिए, और इसको जब वन थाउजेंड सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो मैं लाइव आकर के आपको सारी जानकारी एक एक जो है उसके बारे में अवगत कराऊंगा, और महा आंदोलन से जुड़ी सारी जानकारी वो भी आपको बहुत जल्दी मैं जब जैसे जैसे ही दिवाली दीपावली खत्म हो जाएगी उसके बाद आप सभी को दूंगा। और अभी बस आज के लिए मैं साथियों को कहना चाहता हूं कि बहुत आप सभी लोगों को दीपावली को फिर से बहुत बहुत जो है आप लोग खुशी से मनाइए, और दीपावली के हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी को। और मैं कहना चाहता हूं कि बहुत बहुत आप सभी को धन्यवाद और बाय बाय।